मेरठ में अचानक गद्दों के गोदाम में आग लगने से हड़कंप मच गया। आग की चपेट में आकर गोदाम में 2 साल की मासूम की झुलसकर मौत हो गई, जिसके बाद आक्रोशित लोगों ने हंगामा भी किया। घटना मेरठ के थाना खरखौदा क्षेत्र के यमुना नगर की है, जहां अचानक आग की लपटें अवैध रूप से बनी इस फैक्ट्री से बाहर निकलने लगी। जैसे ही लोगों ने लपटें निकलती देखी तो हड़कंप मच गया। आनन फानन में दमकल कर्मियों को सूचना दी गई, लेकिन लोगों में आक्रोश इस बात का है कि करीब एक घंटे तक दमकल विभाग की कोई गाड़ी मौके पर नहीं पहुंची। थाना खरखौदा पुलिस ने मौके पर पहुंचकर लोगों के साथ रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। मजदूर परिवार के लोगों को फैक्ट्री से बाहर निकाला गया। हालांकि उन्हीं की एक मासूम बच्ची मिसबाह आग के बीच फंस गई और वहीं झुलसकर उसने दम तोड़ दिया। आग लगने से हड़कंप मच गया, जिसके बाद इलाके के लोगों की भीड़ लग गई। हालांकि फैक्ट्री संचालक नफीस मौके से फरार हो गया। रिहायशी इलाके में गलत तरीके से फैक्ट्री चलाई जा रही थी, जिसमें मजदूरों का एक परिवार काम कर रहा था। आग लगने से लाखों का माल भी जलकर राख हो गया। फिलहाल पुलिस आग लगने के कारणों की जांच में जुट गई है।